तो आईए सुरू करते हैं या वीडियो आपके लिए बहुत महत्पूर होने वाला है सेवी के नए नियम क्या है क्या आपको पता है सेयर बाजार में पैसा लगाने के नए नियम अब बदल चुके हैं सेयर बाजार में लोगों की दिल्चस्पी तेजी से बढ़ी है खासकर यूबाओं की भागीदारी इस पर बहुत तेजी से बढ़ी है सेयर बाजार में पैसा लगाने के लिए डिमेट का होना बहुत जरूरी होता है लेकिन एक अक्टूबर से कुछ नहीं नियम आए हैं क्या नहीं भरने पार आपके डिमेट को फ्रीज भी किया रहा सकता है इसका मतलब यह हुआ कि एक अक्टूबर से नए डिमेट खोलने के लिए नॉमनेशन का विकल्प दिया जाएगा इसमें आप किसी को भी अपना नॉमनी बना सकते हैं अगर आपको लगता है कि नॉमनी नही नॉमनी बनाना है तो आपको एक declaration firm होगा जिसमें sign करना पड़ेगा सेवी ने आपके लिए इस sign का भी option दिया हुआ है इसमें आप तीन लोगों को अपना नॉमनी बना सकते हैं मैं भी अगर कोई miss हुआ तो आपके shares जो होंगे वो नॉमनी को transfer मिल सके इसके लिए सेवी का यह प्रियास सरहनी है इसमें नाम changes का भी option दिया गया है NHDL CDSL की report के अनुसार साल 2020 से कारोवारी साल के अनुसार 14.2 करोड नए डिमेट खाते खोले गया है नए डिमेट की संख्या पिछले कारोवारी साल से 3 गुना ज़्यादा है सेवी का यह नया नियम जवरत के हिसाब से बहुत अच्छा माना गया है आपको भी मानना चाहिए इसमें आपके capital की security भी रहेगी इसके साथ साथ नए अपडेट के लिए हमारे साथ बने रहें और वीडियो को like और subscribe जरूर करें ताकि आपको trading और investment के साथ सेवी के नए regulation की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सकें